Subject Go में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं राजकुमार सिंह, आप देख रहे हैं Subject Go. आइए सीखते हैं आज का अध्याय। Subject Go में आज हम सीखेंगे MS Word में फ़ोटो पर कैप्शन कैसे डालते हैं। जैसे आपने MS Word का यूज़ करके कोई फ़ाइल तैयार किया है MS Word में, और अब उस फाइल में आपने बहुत सारे इमेज यानी कि फ़ोटो का इस्तेमाल किया है, यूज़ किया है बीच में, और अब आपको किसी भी फ़ोटो पे कैप्शन डालना हो तो कैसे कैप्शन आप डाल सकते हैं और कैप्शन होता क्या है ये भी यहाँ पे हम साथ में जानेंगे। तो चलिए जानते हैं कि फ़ोटो पे कैप्शन कैसे डालते हैं और ये काम कैसे करता है और कैप्शन होता क्या है। तो यहाँ पे देखिए मैंने MS Word का एक फ़ाइल तैयार कर रखा है, देख सकते हैं आप इस तरह से यहाँ पे बहुत सारे मैटर यहाँ पे मैंने लिख रखा है और यहाँ पे एक फ़ोटो भी लगा रखा है मैंने कंप्यूटर का। अब सबसे पहले जानते हैं कि कैप्शन जो ऑप्शन है वो होता कहाँ पे है MS Word के अंदर। तो मैं यहाँ पे MS Word 2007 यूज़ कर रहा हूँ। आप कोई सा भी नया वर्जन या पुराना वर्जन यूज़ कीजिए 2007 से पहले या बाद का, तरीका बिल्कुल सेम होगा सभी में। तो उसके लिए यहाँ पे जाइए रेफरेंस मेन्यू में और यहाँ पे क्लिक करके देखिए यहाँ पे दिया है insert caption. यहाँ पे insert caption का बटन मिल जाएगा आपको ऑप्शन। अब इस पे क्लिक करके आप जो है किसी भी फ़ोटो पे कैप्शन डाल सकते हैं। तो सबसे पहले समझते हैं कि कैप्शन होता क्या है। तो कैप्शन होता है किसी भी फ़ोटो के बारे में कोई डिटेल या इन्फॉर्मेशन या उसका जो है एक टैगलाइन। जैसे कि मान लीजिए आपने जो भी बुक पढ़ा होगा अब तक, अगर आपने देखा होगा साइंस के बुक में या मैथ के बुक में या फिजिक्स के बुक में क्या होता है, बुक में जब हम कोई स्टोरी या किसी भी चीज़ के बारे में पढ़ते हैं तो उसका कुछ फ़ोटो लगा रहता है और उस फोटो के नीचे फिगर नंबर या टेबल नंबर कुछ जो है इस तरह से लिखा रहता है। जैसे वहाँ पे लिखा हो सकता है फिगर नंबर 1.1, फिगर नंबर 2.3, इस तरह से कुछ जो है वहाँ पे डिटेल दिया रहता है। तो उसे हम कहते हैं कैप्शन, यानी कि फ़ोटो के बारे में कोई डिटेल। जैसे मान लीजिए यहाँ पे इस फोटो का हम कैप्शन लिख देते हैं फिगर 1.1 और इस फोटो के बारे में यहाँ पे डिटेल नहीं रहेगा। इस फोटो के बारे में डिटेल हम थोड़ा सा नीचे यहाँ पे शुरू कर सकते हैं। यहाँ पे हम इस पैराग्राफ के अंदर हम बता सकते हैं कि आप जो है फिगर नंबर 1.1 में कंप्यूटर का फ़ोटो आप देख सकते हैं। इस तरह से हम जो है यहाँ पे नीचे पैराग्राफ में मेंशन कर सकते हैं, डिटेल दे सकते हैं उसके बारे में। तो उसी तरह से आप जो है कैप्शन का यूज़ यहाँ पे करते हैं। अब यहाँ पे कैप्शन का यूज़ करने के लिए सबसे पहले आप फ़ोटो पे क्लिक कीजिए। जो भी फ़ोटो आपने लगा रखा है MS Word में उस फोटो पे क्लिक करना है और उसके बाद यहाँ पे insert caption पे क्लिक कीजिए। अब देखिए कैप्शन जो है कई तरह से काम करता है। कैप्शन जो है टेबल बॉक्स के अंदर जो टेबल बनाते हैं उसके ऊपर भी काम करता है, फ़ोटो के ऊपर भी काम करता है। अब यहाँ पे क्योंकि मैंने फ़ोटो लिया है तो मैं यहाँ पे लूँगा फिगर। तो फिगर के लिए देखिए यहाँ पे लेबल पूछ रहा है, तो लेबल में मैंने यहाँ पे चुन रखा है फिगर, मैंने फिगर दे दिया। उसके बाद ये पूछ रहा है पोजीशन, यानी कि ये जो फ़ोटो है इस पे जो कैप्शन आप डालना चाहते हैं वो कैप्शन कहाँ डालना चाहते हैं, फ़ोटो के ऊपर या फ़ोटो के नीचे। तो मैंने दिया है बिलो सेलेक्टेड आइटम, यानी कि फ़ोटो के नीचे मैं जो है कैप्शन डालना चाहता हूँ, तो मैं जो है बिलो दे देता हूँ। उसके बाद यहाँ पे फिगर आ गया। उसके बाद क्या करना है आपको, ओके करना है। इतना करके ओके कीजिए। ओके करने के बाद देखिए यहाँ पे आ गया फिगर वन। अब फिगर वन आ गया, मैं यहाँ पे देता हूँ फिगर वन और उसके बाद इस तरह से मैं लगा के लिख देता हूँ कंप्यूटर सिस्टम। ये मैंने यहाँ पे दे दिया कंप्यूटर सिस्टम। तो सी जो है वो कैपिटल कर देता हूँ मैं, कंप्यूटर सिस्टम दे दिया मैंने। तो इस तरह से आप जो है फ़ोटो पे कैप्शन डाल सकते हैं। इस तरह से आपने बुक में, किताबों में भी देखा होगा कि किसी भी चीज़ का फ़ोटो लगा रहता है तो उसके नीचे कुछ डिटेल दिया रहता है कि ये फ़ोटो नंबर कितना है, यानी कि फिगर नंबर कौन सा है। तो इस तरह से आप जो है एम एस वर्ड में जब भी कहीं पे फाइल में कोई फ़ोटो लगाते हैं तो अगर कैप्शन का यूज़ वहाँ पे करना है या ज़रूरत है उस चीज़ का तो आप यूज़ कर सकते हैं और कैप्शन इस तरह से डाल सकते हैं। अब चलिए मैं यहाँ पे डिलीट कर देता हूँ फ़िलहाल इस फ़ोटो को और इस कैप्शन को भी मैं यहाँ पे इस पर क्लिक करके डिलीट कर देता हूँ। अब मैं आपको शुरू से बताता हूँ कि फ़ाइल के अंदर फ़ोटो लगाते कैसे हैं। तो उसके लिए यहाँ पे जाइए, होम मेन्यू के साइड में देखिए यहाँ पे इंसर्ट है, इंसर्ट पे क्लिक कीजिए यहाँ पिक्चर पे, तो आप कोई भी फ़ोटो अपने कंप्यूटर से सेलेक्ट करके इंसर्ट कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे आता है क्लिप आर्ट। क्लिप आर्ट यानी कि जो भी फ़ोटो एम एस वर्ड के अंदर पहले से दिया गया है डेवलप करते समय, तो वो फ़ोटो को आप यहाँ से चुन सकते हैं। मैं यहाँ पे पिक्चर पे क्लिक करूँगा और यहाँ पे ये कंप्यूटर का जो है फ़ोटो है, इस पर क्लिक करके मैं इसे इंसर्ट कर लेता हूँ। उसके बाद फ़ोटो पे क्लिक करके और यहाँ पे फॉर्मेट मेन्यू ओपन होगा। अगर नहीं ओपन हुआ है तो फ़ोटो पे क्लिक कीजिए तो देखिए फॉर्मेट मेन्यू ओपन हो जाएगा। तो इस पर क्लिक करके और उसके बाद टेक्स्ट रैपिंग में जाइए, यहाँ पे कीजिए इसे स्क्वायर। स्क्वायर करने के बाद इस फ़ोटो को थोड़ा सा छोटा कर लेते हैं हम और यहाँ पे इस तरह से लगा देते हैं। लगाने के बाद फ़ोटो पे क्लिक कीजिए और यहाँ पे जाइए रेफरेंस मेन्यू में और उसके बाद यहाँ पे insert caption का ऑप्शन मिलता है। इस पर क्लिक करके कैप्शन डाल सकते हैं या आप इस फोटो पे राइट क्लिक कीजिए, माउस का राइट बटन जब आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आता है insert caption, तो इस पर क्लिक कीजिए और यहाँ पे आ जाता है आपके पास लेवल, पोजीशन, नया लेवल बना सकते हैं, ठीक है, डिलीट करना चाहे डिलीट भी कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे ज़्यादा कुछ नहीं करूँगा, सिंपल सा यहाँ पे फिगर आ गया और यहाँ पे ब्लू आ गया। तो यहाँ पे आप चुनिए फिगर, अगर आपने फ़ोटो लिया है तो फिगर चुन सकते हैं या टेबल भी ले सकते हैं अपने हिसाब से। उसके बाद यहाँ पे पोजीशन मैं ले लेता हूँ बिलो यानी कि नीचे, उसके बाद ओके करूँगा। यहाँ पे कुछ नहीं लिखना है, बस इतना सा सेलेक्ट करके और ओके कीजिए। ओके करने के बाद यहाँ पे आ गया। अब यहाँ पे आपको लिखना है जो भी इस इमेज के बारे में लिखना चाहते हैं लिख सकते हैं। मैं यहाँ पे लिख देता हूँ कंप्यूटर सिस्टम, ये मैंने यहाँ पे दे दिया कंप्यूटर सिस्टम। और इसके बारे में डिटेल मैं यहाँ पे दे सकता हूँ इस पैराग्राफ में, या फिर नीचे कहीं पे भी किसी भी पैराग्राफ में लिख सकता हूँ कि कंप्यूटर सिस्टम जो है इस तरह से काम करता है। और कंप्यूटर सिस्टम का इमेज अगर आप देखना चाहें तो फिगर वन में देख सकते हैं। तो फिगर नंबर वन लोग कहाँ पे खोजेंगे, यहाँ पे पूरे बुक के अंदर यहाँ पे आके खोजेंगे इस फाइल के अंदर कि फिगर नंबर वन, अच्छा तो ये है मतलब कि कंप्यूटर सिस्टम, ठीक है। तो इस तरह से आप जो है फाइल के अंदर इमेज पे कैप्शन डाल सकते हैं।
Subject go में आज हमने सीखा MS Word के अंदर कि फ़ोटो पे कैप्शन कैसे डालते हैं, कैप्शन कैसे काम करता है और क्यों हम कैप्शन का यूज़ करते हैं। Subject Go के इसी तरह से आने वाले नए वीडियो सबसे पहले देखने और सीखने के लिए अगर अभी तक आपने Subject Go चैनल Subscribe नहीं किया है तो वीडियो के नीचे दिए Subscribe बटन पर क्लिक करके Subject Go चैनल Subscribe कर लीजिए और साथ में दिए बेल आइकन को भी दबा दीजिए, जिससे आने वाले नए वीडियो की जानकारी आपको सबसे पहले मिल पाए और आप देख पाएँ। और अगर आप ये वीडियो फेसबुक पे देख रहे हैं तो हमारे फेसबुक पेज को Like कीजिए, फॉलो कीजिए। और अगर अभी तक आपने Subject Go वेबसाइट पे विजिट नहीं किया है तो subject go dot com website पे विजिट कीजिए, वहाँ पे और भी बहुत सारे वीडियो आप देख सकते हैं और सीख सकते हैं। और देखते रहिए Subject Go और सीखते रहिए। धन्यवाद, thank you.